स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। मेरे वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो घंटी है उसमें परमिशन आल कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता रहूँ सबसे पहले आप सभी तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। तो आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती 2021। देखिए छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती जो आपका है 2800 पदों पर उसका फाइनल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, ठीक ना। सभी जिलों, किन किन जिलों के लिए कुल कितने पद हैं इसके बारे में हम देखेंगे, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो पूरा शुरू से अंत तक आप देखते रहिए, अच्छे से आपको वीडियो समझ में आ जाएगा। चलिए आपको नोटिफिकेशन की ओर ले चलता हूँ। पहले आप सभी को इस नोटिफिकेशन को पढ़ के बताऊंगा, उसके बाद इसके बारे में समझाऊंगा क्या है, कैसे है, कब होगा, ठीक। देखिए आपका छत्तीसगढ़ शासन गृह पुलिस विभाग मंत्रालय महानदी भवन नया रायपुर अटल नगर की तरफ से जारी हुआ है। प्रति पुलिस महानिदेशक पुलिस मुख्यालय छत्तीसगढ़ नवा रायपुर अटल नगर। आगे आपका बताया गया है विषय में कि वित्तीय वर्ष 2021-22 के मुख्य बजट में प्रावधान बस्तर संभाग के जिलों में बस्तर फाइटर्स नामक विशेष बल के गठन हेतु 2800 नवीन पदों की प्रशासकीय स्वीकृति बाबत, ठीक। आपका प्राप्त पत्र क्रमांक, ठीक ना, ये पत्र क्रमांक है जो कि दिया गया था उनको 26 अप्रैल 2021 को। यहाँ बताया गया है राज्य शासन एतद द्वारा पुलिस मुख्यालय के प्रस्तावना प्रस्तावानुसार आपको पहले पूरे डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, पहले इसको पढ़ के आपको सुना देता हूं दो मिनट, ठीक। देखिए आपका वित्तीय वर्ष 2021-22 के मुख्य बजट में प्रावधानिक बस्तर संभाग के जिलों के बस्तर फाइटर्स नामक विशेष बल के गठन हेतु 2800 नवीन पदों के सृजन की स्वीकृति प्रदान की गई है। उसके बाद यहाँ आपका बताया हुआ है जिलेवार वैकेंसी। बस्तर संभाग में आपका बताया हुआ है टोटल 400 पदों पे, दंतेवाड़ा में आपका टोटल 400 पदों पे, बीजापुर में 400 पदों पे, नारायणपुर में 400 पदों पे, सुकमा में 400 पदों पे, कोंडागांव में 400 पदों पे और कांकेर में 400 पदों पे, टोटल सात जिलों में आपका 2800 पदों पे भर्ती बताया गया है, ठीक। ये देखिए आपका जारी हुआ है, यहाँ बताया गया है आपका, देखिए ये है आपका 26 जुलाई 2021, मतलब कल के दिन, ठीक। आगे यहाँ बताया गया है कि उक्त व्यय, ठीक ना, मांग संख्या यहाँ दिया गया है, ठीक ना, इसके अनुसार वेतन भत्ते आपको दिए जाएंगे। आगे बोला गया है यह, यह स्वीकृत वित्त विभाग के जावक क्रमांक के द्वारा, ठीक ना, 5 जुलाई 2021 के द्वारा दी गई सहमति के आधार पर जारी की गई है। अब यहाँ आपके पास छत्तीसगढ़ के राज्यपाल के नाम से आदेशानुसार यहाँ उप सचिव जी का यहाँ सिग्नेचर है। देखिए इसमें आपका बताया गया है ये जो आपका नोटिस आया हुआ है, ठीक ना, ये नोटिस आपका आया हुआ है वित्त विभाग के तरफ से। किधर से आया हुआ है? पुलिस प्रशासन को, पुलिस विभाग को, वित्त विभाग के तरफ से आपका जो पुलिस भर्ती होना है बस्तर संभाग में, ठीक ना, 2800 पदों पे Bastar batalian Bharti, जिसका वीडियो मैंने पहले भी बना चुका हूं मैं, ठीक ना, जिसके बारे में एक दो वीडियो आपके बन चुके हैं कि Bastar batalian Bharti 2800 पदों पे जल्द ही आने वाली है, ठीक ना।
तो इसी भर्ती का ये आपका नोटिफिकेशन है। ये जो आपका है, पहले जो आपका था केवल चर्चे में था कि अट्ठाईस सौ पदों पे भर्ती होना है, लेकिन वो गया था आपके के वित्त विभाग के पास। किसके पास गया था? वित्त विभाग के पास। लेकिन अभी जो ये नोटिफिकेशन आया है इसमें आपको बताया जा रहा है कि वित्त विभाग के तरफ से जो है, ठीक ना, वित्त विभाग के तरफ से मंजूरी मिल चुकी है। किसकी? बस्तर संभाग में जो अट्ठाईस सौ पदों पर भर्ती होनी है, ठीक है, बस्तर बटालियन के नाम से एक विशेष बल का गठन किया गया है जिस पर भर्ती होनी है, उस पर वित्त विभाग के ने हरी झंडी दे दी है उसकी, ठीक ना, मतलब उसकी मंजूरी दे दी है। अब बोला जाए तो वित्त विभाग की मंजूरी तो मिल चुकी है, इसका मतलब ये नहीं है कि रिक्वायरमेंट निकल चुका है भर्ती, ठीक ना, भर्ती निकला नहीं है, भर्ती आपका निकलेगा क्योंकि वित्त विभाग से मंजूरी मिल चुकी है। अब आने वाले दो महीने के अंदर, ठीक ना, लगभग लगभग बताया जा रहा है आपको, आने वाले दो महीने के अंदर ये वैकेंसी आपको निकल कर आ जाएगी आपकी, ठीक ना, आने वाले दो महीने के अंदर वैकेंसी आपकी निकल कर आ जाएगी। तो यदि आप इसमें में फॉर्म भरना चाहते हैं तो इसके लिए अपना मतलब तैयारी जारी कर दीजिए, ये बताया गया है, क्योंकि वित्त विभाग की तरफ से पक्का मंजूरी मिल चुका है, मतलब भर्ती कंफर्म है आपका कि दो महीने या फिर ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने, लेकिन भर्ती आएगा, ठीक ना। और साथ ही यहाँ एक दुख भरी खबर ये है आपकी, ठीक ना, कि ये जो बस्तर बटालियन भर्ती होनी है, ठीक ना, इसके बारे में तो मैं पहले भी आपको बता चुका था कि ये होगा करके, ठीक ना, क्योंकि फाइनल नोटिफिकेशन आने के बाद कंफर्म हो जाएगा कि जो आपके निकले हुए हैं, ठीक ना, जैसे बस्तर जिला, दंतेवाड़ा जिला, बीजापुर जिला, नारायणपुर जिला, सुकमा जिला, कोंडागांव, कांकेर, इन सात जिलों में अलग अलग वैकेंसी निकला हुआ है, ठीक ना। तो बस्तर जिले के निवासी ही बस्तर संभाग के 400 पदों पे आवेदन करेंगे, ठीक ना। 400 पदों पे जो भर्ती होगी वो बस्तर संभाग, बस्तर जिले के निवासी ही उसके लिए योग्य होंगे, पात्र होंगे, ठीक। और दंतेवाड़ा जिले के निवासी ही दंतेवाड़ा के 400 पदों के लिए योग्य होंगे, ठीक ना, पात्र होंगे। तो मतलब ये जो सात जिले हैं, इन सात जिलों के युवाओं के लिए तो ये अच्छी खबर है, बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि सात जिलों के युवाओं को चार चार सौ पदों पे भर्ती होगी। लेकिन अदर जिला जो हैं आपके, ठीक ना, जैसे हो गए रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर, ठीक ना, सूरजपुर, अंबिकापुर, बलरामपुर, जशपुर, ये सारे जो अलग अलग जिले हैं, ठीक ना, अट्ठाईस जिले, तो आपके इन सात जिलों के अलावा जो अलग अन्य जिलों से हैं उन जिलों के निवासी युवाएँ, ठीक ना, युवाओं लोग, युवा लोग इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आवेदन आप करेंगे भी तो अपात्र घोषित हो जाएंगे, ठीक ना, क्योंकि यहाँ उसी समय जो आपका पहले ही बजट जो प्रस्तुत किया गया था उसी में बताया गया था कि बस्तर संभाग के स्थानीय निवासियों को इसमें लिया जाएगा। क्या बताया गया था? बस्तर संभाग के स्थानीय निवासियों को इस भर्ती में लिया जाएगा।
तो एक बुरी खबर भी बोल सकते हैं, ठीक ना। और बात करें तो पहले भी इसके बारे में जानकारी दिया जा चुका था, ठीक। अब यहाँ जो फाइनल नोटिफिकेशन आपका आएगा, ठीक ना, उसमें कंफर्म आपको पता चल जाएगा कि बस्तर संभाग के जो अलग अलग ज़िले हैं, इन्हीं ज़िले के युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। हो सकता है कि उसमें बोल दे कि प्राथमिकता दिया जाएगा, ठीक ना, प्राथमिकता दिया जाएगा तब तो सभी एप्लीकेबल हो सकते हैं, लेकिन यदि बोलेगा केवल उन्हीं को लिया जाएगा तो अन्य ज़िले के कोई भी आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो मतलब ये जो सात जिला हैं आपके, ठीक ना, इन सातों ज़िले के जो युवा हैं इनके लिए बहुत अच्छी खबर है, ठीक। लेकिन अन्य ज़िले के युवाओं के लिए एक प्रकार से बुरी खबर है, ठीक, क्योंकि अट्ठाईस सौ पदों पर भर्ती निकल कर आएगी, जल्दी भर्ती निकल कर आएगी क्योंकि वित्त विभाग से मंजूरी मिल चुकी है। जैसे ही भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट आता है आपको इस चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म जरूर किया जाएगा, आपको जरूर बताया जाएगा। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको के लिए हेल्पफुल होगा, ठीक ना, अच्छा लगा होगा आपको वीडियो। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी अच्छे से मिल सके। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।